इधर रीवा के अवधेश प्रताप सिंह स्टेडियम का ये मैदान जिसमें कई प्रतिभाएं तप कर खरा सोना बनी है और यहीं से एक और नूर निकला है जिसका नाम है kuldeep sen, जिन्होंने तेरह साल लगातार मेहनत की है और अंततः उन्हें क्रिकेट जगत में एक बड़ा मुकाम मिला है। बता दें कि क्रिकेट के सबसे लोकप्रिय फॉर्मेट टी ट्वेंटी में बीते आईपीएल सीजन में राजस्थान रॉयल्स की ओर से खेले और उन्होंने खुद को साबित भी किया है। हर मैच में किफायती विकेट लेकर टीम को मैच भी कुलदीप ने जिताया है। साथ ही 150 किलोमीटर की रफ्तार से गेंदबाजी कर सबका ध्यान भी अपनी ओर आकर्षित किया है। लेकिन कहते हैं सफलता के पीछे एक लंबा संघर्ष होता है और उस संघर्ष को कुलदीप ने बंसल न्यूज के साथ साझा किया।
रीवा का अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय का ये मैदान है और इस मैदान से दो ऐसे नूर निकले हैं जिन्होंने विश्व पटल पर अपना नाम जो है दर्ज कराया है, चाहे वो ईश्वर पांडे हों या kuldeep sen. सबसे पहले तो kuldeep sen हमारे साथ में है, आपका बहुत बहुत स्वागत है बंसल न्यूज़ में। और अभी आईपीएल में धूम मचा के आप आ रहे हैं, उसके लिए आपको पहले तो बधाई।
सबसे पहले आपका धन्यवाद कि आपने मुझे इनवाइट किया, तो थैंक यू सो मच। और, अ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आईपीएल खेलने के बाद अभी मैं यहाँ पे आया हूँ तो मुझे अच्छा लग रहा है और लोकल अच्छा सपोर्ट मिल रहा है तो बहुत अच्छा लग रहा है, तो उसके लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।
वो जोश और वो हिम्मत कहाँ से आई कि आपको लगा नहीं मैं कुछ कर सकता हूँ और मुझे करना चाहिए? और आज स्थिति यह है कि रेवांचल एक्सप्रेस के नाम से आप जाने जाते हैं, 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आप बॉल डाल रहे हैं।
जैसे मैंने एक साल पे ही ऐसा हुआ था कि अंडर 19 खेल लिया था, उसके बाद फिर स्टेट कंटिन्यू खेलता रहा, 19 खेला, फिर एक साल गैप हुआ, कुछ ऐसे एक आध साल का पीरियड ऐसा आया कि जिसपे बहुत डाउनफॉल हो गया था। तो मुझे लगा कि नहीं क्रिकेट यार अब थोड़ा ऐसा लग रहा है कि कम हो जाएगा, बट वहाँ से मैंने और ज़्यादा मेहनत करी तो फिर अगले ही साल मैं 23 के लिए सेलेक्ट हुआ, फिर रणजी ट्रॉफी सेलेक्ट हुआ। तो जब मैं रणजी ट्रॉफी सेलेक्ट हुआ तो इनकम भी ठीक ठाक हो गई और मैं मैच खेला तो करीबन 10 लाख के आसपास साल, साल का अर्न करता था। तो फैमिली सपोर्ट मेरी तरह, मेरी तरह से अच्छा हो गया और मैंने फैमिली को भी अच्छी तरह से किया। जब रणजी ट्रॉफी खेला तो थोड़ा सा फैमिली अच्छा हो गया। 2-3 साल पहले जा रहा था ट्रायल पे तो सेलेक्ट नहीं हो पा रहा था, बट मेरे दिमाग में था कि नहीं एक ना एक दिन सेलेक्ट होऊंगा मैं। तो जैसे इस साल मैं ट्रायल पे गया और राजस्थान के ट्रायल्स पे गया तो मैं वहाँ पे जब ट्रायल दिया तो मैंने बॉलिंग अच्छी करी। सर लोग सब थे, सांगा सर, ये सब जो सिलेक्टर थे वहाँ पे, तो मेरे को देखा, उनने मेरी तारीफ़ करी कि you have a good pace, I have never seen. So मैंने उनको थैंक्स बोला कि thank you so much sir. और उनने बस यही आशा दिलाई उस टाइम में कि आप जैसी बॉलिंग कर रहे हैं ऐसे ही करते रहिए डोमेस्टिक में, हमारी नज़र आप पे है, बस हो गया।
कौन आपका आइडियल था जिससे आपको ऐसा लगा, जिसको देख करके कि नहीं नहीं हमें भी बॉलिंग करना और पेस बॉलर ही बनना है?
नहीं सर, एक्चुअली क्या होता था कि पहले मुझे फास्ट बॉलिंग बहुत पसंद थी। जब मैं गांव में भी अपना प्रैक्टिस करता था तो मुझे फास्ट बॉलिंग करना बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि जिस तरह वो दौड़ के आना, तेज़ बॉलिंग करना, और सब बोलते थे कि थोड़ा आराम से डाल, थोड़ा आराम से डाल, तो वो, वो डर जो था ना, वो फास्ट बॉलर का ही डर होता है। बैट्समैन का तो डर होता है कि चलो तुम मारोगे छक्का मारो, लेकिन बॉलर के पास छः बॉल रहती है, तो वो डर मेरे को ना, डराना सबको बड़ा अच्छा लगता था बचपन से ही।
तेज बॉल डाल के।
हाँ, तेज़ बॉल डाल के डराना बहुत अच्छा लगता था।
निश्चित रूप से आपका अगला सपना तो होगा कि आप, अ, इंडिया के लिए खेलें।
नहीं सर, अभी मेरा ऐसा कुछ भी सोचना नहीं है कि मुझे, और मैंने कभी सोचा भी नहीं है कि आईपीएल खेलने के लिए भी मैंने सिर्फ मेहनत करी है, तो अभी भी मैं उसी, उसी पाथ पे जाऊंगा कि जो मैंने बचपन से अपनाया है। मैं अभी इंडियन टीम में मैं कभी सोच भी नहीं रहा हूँ कि मुझे इंडियन टीम जाना है। मैं अपना हंड्रेड परसेंट क्या दे सकता हूँ उस पर मेरा फोकस है, और मैं अपनी तरफ से अपना, अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा जब भी खेल होगा।
तो क्या प्लान है अभी दिमाग में कि अपना गोल ये है, अपना टारगेट ये है?
बस यही है सर, गोल यही है कि बस आके अच्छा ट्रेनिंग करना है, जब भी स्टेट के लिए अच्छा करना है, जब स्टेट के लिए खेलने का मौका मिलेगा तो स्टेट के लिए अच्छा करेंगे, आईपीएल में फ्रेंचाइज के लिए खेलेंगे वहाँ अच्छा करेंगे, और अगर वहाँ से अच्छा किया और अगर कंट्री के लिए खेलने को मौका मिलेगा तो कंट्री के लिए अच्छा करने की कोशिश करेंगे। तो बस जहाँ भी मिलेगा मौका अच्छा करने की कोशिश करूँगा। और फ्यूचर प्लानिंग तो ऐसा है कि सर बस हार्ड वर्क करना है, सिर्फ hard work, try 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 till you success, तो बस यही मेरा मोटिव है और ऐसा कुछ ज़्यादा सोचता नहीं हूँ।
आने वाले समय में इस मैदान से ऐसे कई नूर, ऐसे कई खिलाड़ी निकलेंगे जो राष्ट्रीय फलक पर रीवा नहीं, विंध्य नहीं, मध्य प्रदेश नहीं, पूरे देश का नाम रोशन करेंगे।